कल मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पे एक वीडियो डाला था जिसमें मैंने राजवीर जी के डेथ के बारे में बताया था। सिर्फ मैंने ही नहीं बल्कि यूट्यूब में कम से कम हज़ार से डेढ़ हज़ार लोगों ने ये अपडेट दिया ही होगा। और इस बात को लेके मुझे काफ़ी सारे मैसेज आए कि राजवीर जी ज़िंदा हैं, आप लोग झूठ फैला रहे हैं, उनको कुछ भी नहीं हुआ। अगर ऐसा हुआ होता तो सपना ज़रूर अपने यूट्यूब चैनल में बताई होती, क्योंकि वो एक यूट्यूबर है, उनकी खुद की ब्लॉगिंग चैनल है, तो वो खुद बताएंगी उनको जो भी हुआ होगा, क्योंकि वो अपनी पर्सनल लाइफ को लेके सब कुछ दिखाती हैं। तो इसका मतलब आप लोगों को ये लगता है कि सपना जी क्योंकि एक ब्लॉगर हैं, उनके घर में कुछ भी हो, उनके घर में उनकी हस्बैंड की डेथ भी हो गई हो, तो वो उस वीडियो को दिखाएंगे, ठीक है। मुझे उस वीडियो के चलते ये बोला गया कि आप लोग लालची हो, आप लोग अपने यूट्यूब चैनल के व्यूज़ के लिए, आप लोग अपने पैसे के लिए, फ़ायदे के लिए फेक न्यूज़ फैलाते हो। आप लोग किसी को भी कहते हो कि ये मर गया, वो मर गया। हाँ, मैं मानती हूँ ऐसे कई सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जहाँ पे झूठ फैलाया जाता है, झूठ बोलते हैं। इसी के चलते ऐश्वर्या राय की बेटी को लेके भी एक कंट्रोवर्सी हुई थी, जिसकी वजह से केस हुआ था, ऐश्वर्या राय ने किया था। लेकिन ये न्यूज़ सिर्फ मैंने नहीं बल्कि कई सारे यूट्यूब चैनल्स ने डाले थे, सिर्फ मुझे नहीं उन लोगों को भी यही सब बोला जा रहा है कि राजवीर जी को कुछ नहीं हुआ है, वो ज़िंदा है। और उसके पीछे का रीज़न सिर्फ यही है कि सपना ने अभी तक कोई अपडेट नहीं डाला उनके पति को लेके, क्योंकि लोगों को लगता है कि उनके पति अगर मर जाएं तो सपना आएंगी, एक दो घंटे में रोएंगी और उसमें बताएंगी कि उनके पति का देहांत हो गया। मतलब लोगों की सोच यहाँ तक जा चुकी है। आप लोग किस तरह से जज करते हैं लोगों को? मैं मान सकती हूँ कि आप लोग सपना के फ़ैन हैं, आप लोग उसको पसंद करते हैं, इसका मतलब कि आप कुछ भी बोलोगे। वैसे कल मैंने आप लोगों को शिवानी लाइफस्टाइल का एक पोस्ट दिखाया था जिसमें राजवीर की फ़ोटो के साथ उन्होंने आरआईपी लिखा था, और शिवानी राजवीर के काफ़ी सारे वीडियोस में आ चुकी है, आप लोगों ने देखा ही होगा। इसका मतलब शिवानी उनसे बहुत क्लोज थी और वो तो झूठ नहीं लिखेंगी ना, हो सकता है हम लोग झूठे हो सकते हैं। इन सब चीज़ से यही प्रूफ होता है कि ये सच्ची न्यूज़ है। आप लोगों को मानना है मानिए, नहीं तो नहीं। हमारा काम है आप लोगों तक सही न्यूज़ देना, इसलिए हमने दिया। मैं ये मान सकती हूँ कि आप लोग उनके फ़ैन हैं, फ़ैन हैं तो उनके लिए प्रे कीजिए। बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे ब्लॉग में।